भाई और बेनो मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ कह कर जाता हूँ जार्खन की हैमन्सोरेन सरकार पूरे देश में सबसे ज्यादा ब्रश्टाचारी सरकार अगर कहीं है तो जार्खन में हैमन्सोरेन की सरकार यह इतनी बड़ी सबाह है हजारों हजारों लोग रोर तक खड़े है किसी ने 350 करोड रुपिया एक साथ देखा है क्या अरे जोर से बोलो देखा है क्या बाकी के जीवन में देख पाओगे क्या तो मैं आपको कहता हूँ कल भारतिय जनता पाटी की वेब साइट पर चले करेस नेता दीरत साहु के घर से 3.500 करोड रुपिया मिला उसका ध्रस्या आपको देखने को मिलेगा भाईयो बैयनो मैं हमनजी को पूछना चाहता हूँ हमनभाबो दे साड़े तिन सो करोड रुपिया मेरे संथाल के घरीब युवा और आदिवासी मा का रुपिया ये लोग एंट कर ले गए एंट कर ले गए जारखन के कॉंग्रेस के मंत्री आलमगीर आलम उनके घर से 35 करोड नगदी मिली 35 करोड और जब SBI के अफिसरों ने बाहर निकर इंटर्वी दिया तो उन्हें नों कहा गिनते गिनते हमारे मसीन गरम हो जाते थे मसीन गरम हो जाते भाईो बैनों एक हजार करोड का मंडे गा गोटाला किया 600 करोड का जमिन गोटाला किया हजार करोड का खनन गोटाला किया सेना की जमिन भी खा गए 40 करोर का सराप का गोटाला किया मुझे बताओ एक गोटाले करने वाली सरकार मेरे आदिवास्यों का भला कर सकती है क्या जोर से बोलो कर सकती है क्या भला करने का काम हमारे नेता नरेंदर बोदी जी लालू यादव की पार्टी जेमिम और राहूल बाबा की कॉंग्रेस पार्टी ये तीनों का वॉट बेंक है गुस्पेट ये वॉट बेंक के डर से वो गुस्पेट को रोकते नहीं मगर मैं आज आपको कहकर जाता हूँ बगवान भला करे जारखंड हाई कोट का अभी अभी आदेश दिया है कि एक कमिटी बनाओ जारखंड सरकार और भारत सरकार के गुरू मंत्रा लेकि भाईो बेनो एक जारखंड सरकार बदल दो मैं आपको वादा करकर जाता हूँ एक एक गुस्पेटिये को चून चून कर जारखंड के बाहर निकालने का हम काम करेंगे हमारे ही प्रदेश में हमारे ही संथाल में हमारे ही प्रदेश में आदिवासियों की जगे एक घुस्पेटियों की संख्या बढ़ रही है हमें इसको रोकना पड़ेगा और एक केवल और केवल भारतिय जन्ता पाटी कर सकते हैं भाईों वेनों इन्होंने वादा दिया था है मन बाबु मेरा जवाब देना कुपिया आपने भाई पीली जर्सी बैठ जाओ जरा ओ पीली जर्सी वाले पत्रकार भाई आप नीचे आजाओ जरा आप नीचे आजाएए थोड़ा नीचा हो जाएए पिछे दिखाए नहीं पड़ता है अरे सुनाई पड़ता है कि आपको आप नीचे बैठ ये जरा प्लीज बास चलो अब तुम भी बैठ जाओ भई बाकी सारे लोग बैठ जाओ भाई ओवेनों ए हैमन सोरेंजी ने वादा कि अधा कि प्रतिवर्स पांच लाग नोकरी देंगे मैं इस सबा के युवाओं को पुझना जाता हूं प्रतिवर्स पांच लाग नोकरी मिला है क्या अरे भाई है जोर से बोलो उनको सुनाए नहीं पड़ता है मन जी को प्रतिवर्स पांच लाख नौकरी मिला है क्या और नौकरी की जगे दोड़ा दोड़ा कर युवा मर जाए तब तक दोड़ाने का काम एह हैमन सौरें ने किया है हैमन सौरें ने किया है एक के बाद एक पेपर लीक हो रहे है